हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को तीन ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे फोर इस टू वन के रेशियो से stock bonus, two is to ten के रेशियो से stock split और साथ ही साथ में फिफ्टी परसेंट पूरे पचास परसेंट का Dividend अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर के ऊपर में हमें लगभग नौ परसेंट की तेजी देखने को मिली, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से काफी मैसिव रैली है। एंड आप इसी बात से अब अंदाजा लगा सकते हैं कि कंपनी का जो अनाउंसमेंट है वो कितना ज्यादा धमाकेदार होने वाला है। टू हंड्रेड फोर्टी रुपीस के ऊपर में आज के सेशन में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी नाइन करोड़ रुपीस की है। तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं एक माइक्रो कैप कंपनी है। स्टॉक का पीई रेशियो ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू का है, तो अभी एक फेयर वैल्यूएशन के ऊपर में कंपनी का शेयर आपको मिल जाता है। बुक वैल्यू स्टॉक की काफी अच्छी है, नाइन्टी नाइन पॉइंट फाइव रुपीस की। कंपनी का Dividend यील्ड जीरो परसेंट का है, जो कि अभी अनाउंसमेंट आया तो बाद में Dividend यील्ड भी कंपनी का इंक्रीज हो जाएगा। कंपनी का जो आर ओ सी ई यानी कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो फोर्टी फाइव पॉइंट नाइन परसेंट का है, जो कि काफी ज्यादा अच्छा है। और वहीं जो कंपनी का आर ओ ई यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी है वो फोर्टी फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट का है, ये भी काफी ज्यादा अच्छा है। तो return on capital employed, return on equity दोनों ही काफी अच्छे हैं, जिससे एक चीज क्लियर हो जाती है, फाइनेंशियली कंपनी काफी स्ट्रांग है एंड एक अच्छा कंसिस्टेंट ग्रोथ कंपनी रिपोर्ट कर रही है अपने फाइनेंशियल्स के अंदर। फेस वैल्यू स्टॉक की टेन रुपीस की है। कंपनी का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो सिर्फ और सिर्फ जीरो पॉइंट जीरो फोर का है, जो कि काफी ज्यादा कम है एंड काफी अच्छी बात है। कंपनी के ऊपर में डेट ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं ना के बराबर है, जो कि कहीं ना कहीं एक काफी अच्छी बात है, बिकॉज माइक्रो कैप कंपनीज जो होती हैं इनके ऊपर में डेट जितना ज्यादा कम से कम हो उतना ज्यादा अच्छा रहता है। अब अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो बेसिकली इस कंपनी ने यहाँ पे stock bonus और Dividend दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस कर दी हैं। बोनस अनाउंस किया गया है फोर इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको चार शेयर्स एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हो, आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में चार शेयर्स का बोनस दे दिया जाएगा। और वहीं अगर हम Dividend की बात करें तो कंपनी ने अपनी फेस वैल्यू का फाइव परसेंट का Dividend अनाउंस किया है, जो कि रुपीस में जीरो पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का Dividend बन जाता है, यानी कि पचास पैसे, फिफ्टी पैसे पर शेयर के ऊपर में आपको Dividend दिया जाएगा। और Dividend को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट रहेगी सिक्स्थ ऑफ जून, यानी कि छह जून की, और बोनस को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी फिलहाल अपकमिंग में है। तो याद रखिएगा, पहले आपको Dividend मिलेगा, उसके बाद में बोनस का बेनिफिट दिया जाएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है क्लारा इंडस्ट्रीज लिमिटेड और कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है five four three four three five.
अगले शेयर की बात करें तो इस कंपनी के शेयर ने आज अपने इन्वेस्टर्स को लगभग तीन परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि काफी अच्छे रिटर्न्स है, आप कह सकते हैं कि ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से, और वन ट्वेंटी सेवन रुपीस के ऊपर में आज कंपनी का शेयर जो है क्लोज हुआ है। अगर इस कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें 380 करोड़ रुपीस की है, तो ये भी एक काफी छोटी कंपनी है। माइक्रो कैप या फिर स्मॉल कैप की कैटेगरी में आप इसे ऐड कर सकते हैं। बाकी इस कंपनी के स्टॉक का जो पीई रेशियो है वो सिर्फ 7.73 का है, जो कि आपको एक चीज क्लियर कर देता है, अभी ये कंपनी का जो शेयर है काफी अच्छे खासे और काफी कम वैल्यूएशन के ऊपर में आपको मिल जाता है, यानी कि काफी अच्छा टाइम हो सकता है अभी इसे बाय करने के लिए। बुक वैल्यू इस कंपनी की वन हंड्रेड एंड थर्टी नाइन रुपीज की है, तो आप देखेंगे शेयर प्राइस एक सौ सत्ताईस रुपए, बुक वैल्यू 139 रुपीज, मतलब करंट मार्केट कैपिटलाइजेशन के अकॉर्डिंग कंपनी के पास में एसेट्स ज्यादा मौजूद हैं, जो कि अपने आप में ही काफी ज्यादा अच्छी और काफी ज्यादा बढ़िया बात है। अब ये काफी अच्छे वैल्यूएशन के ऊपर में कंपनी का शेयर आपको मिल जाता है। डिविडेंड यील्ड कंपनी का 3.92% का है, इसका मतलब ये है सालाना ये कंपनी जो है अपने इन्वेस्टर्स को 4% का सिर्फ डिविडेंड ही डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। बाकी शेयर पे जो अलग से रिटर्न्स बनेंगे वो आपकी साइड इनकम होने वाली है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए ये वाली कंपनी का शेयर मेरे को पर्सनली काफी ज्यादा अट्रैक्ट करता है। कंपनी के शेयर का जो सॉरी कंपनी का जो आर ओ सी ई यानी कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो 15.8% का है, जो कि अच्छा है। और वहीं जो आर ओ ई यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी है वो 12.4% का है, जो कि एवरेज है। कंपनी फाइनेंशियली वाइज ठीक ठाक कर रही है, एक ठीक ठाक ग्रोथ कंपनी रिपोर्ट कर रही है। फेस वैल्यू स्टॉक का टेन रुपीस का है। कंपनी के डेट टू इक्विटी रेशियो की अगर हम बात करें 0.11 का डेट टू इक्विटी रेशियो है, तो एक और काफी अच्छी बात है, कंपनी के ऊपर में डेट भी ज्यादा मौजूद नहीं है, जो कि कहीं ना कहीं ऑल ओवर फंडामेंटल्स को काफी ज्यादा स्ट्रांग बना देता है। एंड पर्टिकुलर इस कंपनी के फंडामेंटल्स यहाँ पे सबसे ज्यादा स्ट्रांग है। अगर हम बात करें इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की, तो इस कंपनी ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फाइव रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में पांच रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। अब शेयर प्राइस एक सौ सत्ताईस रुपए का है, डिविडेंड खाली पांच रुपए का दे दिया गया है, तो कहीं ना कहीं आप कंपेयर करके देख सकते हैं कितना ज्यादा शानदार डिविडेंड अनाउंस किया गया है। बाकी इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है, बिकॉज एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है, आज ही कुछ घंटों पहले कंपनी ने डिविडेंड अनाउंस करा है। अगर हम बात करें स्टॉक के नाम की, तो कंपनी का नाम है रुचिरा पेपर्स लिमिटेड और कंपनी का जो एनएससी कोड है वह R U C H I R A. अब आ जाते हैं इसी के साथ में बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो आज की ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है 10% से ज्यादा की तेजी दिखाता देखने को मिला था, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफी बढ़िया रैली है। और कंपनी का जो शेयर है 710 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। इस कंपनी की अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें 773 करोड़ रुपीस की है, तो ये वाली कंपनी देखा जाए थोड़ी सी बड़ी हमें देखने को मिल जाती है एंड माइक्रो कैप के कैटेगरी में ये नहीं आती, स्मॉल कैप के कैटेगरी में आ जाती है।
कंपनी के स्टॉक का जो पीई रेशियो है वो 23.6 का है, ये भी आपको अभी एक फेयर वैल्यूएशन के ऊपर में शेयर मिल जाता है। बुक वैल्यू स्टॉक की 152 रुपीस की है। डिविडेंड यील्ड कंपनी का 0% का है। इस कंपनी का जो आर ओ सी ई यानी कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो 38.5% का है, जो कि काफी अच्छा है। और कंपनी का जो आर ओ ई यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी है ये भी काफी अच्छा है 32.2% का। ये कंपनी भी फाइनेंशियली काफी अच्छा कर रही है। कंपनी का आर ओ सी ई और आर ओ ई हमें काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। फेस वैल्यू स्टॉक की टेन रुपीस की है। इस कंपनी का भी डेट टू इक्विटी रेशियो काफी कम है, सिर्फ 0.12 का है, जो कि डेफिनेटली काफी अच्छी बात है। इस कंपनी के ऊपर में भी डेट ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं ना के बराबर है। फंडामेंटली फाइनेंशियली ये कंपनी भी काफी स्ट्रांग है। अगर हम बात करें इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की, तो इस कंपनी ने जो है यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस कर दिया है टू इज टू टेन के रेशियो से। इसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो शेयर्स हैं तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। बेसिकली बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच-पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मई यानी कि 29 मई की रहने वाली है। तो याद रखिएगा कल का दिन 28 मई का दिन, ट्यूसडे का दिन आप लोगों के पास में लास्ट चांस रहने वाला है इस कंपनी के शेयर को परचेस करने के लिए, ताकि यहाँ पे आपको इसके स्टॉक स्प्लिट का बेनिफिट मिल पाए। अगर हम बात करें इस स्टॉक के नाम की, तो कंपनी का नाम है बेलेक्सी फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड और कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है B A L A X I. अब आप इन तीनों के तीनों कंपनीज के शेयर्स को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। तीनों कंपनीज काफी अच्छी हैं, अनाउंसमेंट्स भी एक से बढ़कर एक है, तो कहीं ना कहीं आपका मन जिस भी कंपनी पे आता है उसके फंडामेंटल्स फाइनेंशियल्स देखने के बाद में प्रॉपर स्टडी कीजिए, उसके बाद में आपको जो भी कंपनी ज्यादा अट्रैक्टिव लगती है उसके ऊपर में आप और रिसर्च कर सकते हैं। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। यही तीन स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे फोर इस टू वन के रेशियो से बोनस, टू इस टू टेन के रेशियो से स्प्लिट और साथ ही साथ में 50% का डिविडेंड अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल देन बाय.